मलिकार जुन खरगे आ रहे हैं और इंडिया का टुबंदन की बैठक हो रही है पटना में कैसे देख रहे हैं अब जब ये समय जन्ता के बीच आड़े का है तो ये लोग अभी भी बैठक ही कर रहे हैं एक तो कॉंग्रेस के बड़े नेताओं में से ठीक है भई मतलब खड़के साब आए उनके प्रती हम सब के मन में सम्मान हैं बद इनके जो और बड़े नेता हैं उनमें से तो किसी ने बिहार आना जरूरी नहीं समझा एक बार बस अगर मुझे याद है तो शाह ग्राहुल जी एक बार आकर गए उसके बाद से तो किसी चरन में ये लोग आए ने और आज कोई समय नहीं है ना बैठक करने करें ये समय है कि जादा से जादा प्रचार में लोग जाए बैठक हुआ लोगों से मिलें उनके भी जाकर अपनी बातों को रखें कहीं ना कहीं विपल्च भी मान चुका है कि उनकी हार समीप है और ये ठकावट अकसे बैठक करना बड़े नेताओं का बिहार नहीं आना बिहार में इन लोगों को अपनी हार साफ दिखाए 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 लिए बिल्कुल अच्छी बात है और ये वही बात है प्रधान मंत्री जी का प्यार मेरे सब्सγ Χें फिरफ प्रदेश के बात है अदेश के प्रधान मंत्री इतना समय दे रहा है फैसे में करम मालान प logar Watts टेरइड M जमानत मिली है अर्विंद के शिरुबार की को और अग्रिम जमानत ही मिली है जब अभी बेल पर ही है दो तारीक को इनको वापस सरेंडर करने है यह कानूनी प्रेक्विया का हिस्सा है बेराल दलील स्टॉम भी गई थी कि अगर इसी को अगर अधार बना कर जिस तरीके से उन अगर इतने इसका दस प्रतिशत भी सेना का मनोबल बढ़ाने की दिशा में लोग काम करने कुछ चीज़े ऐसी हैं जो की जात पात जो की छेत्रवाद दलगत राजमिती से उतकर होनी जरूरी है ऐसे में जब ऐसे सवाल किये जाते हैं और आज जब चुनावी रन चेत्र में हैं क्या उनके पास अपने चेत्र से जुड़े विशे नहीं है अपने राज्य से जुड़े विशे नहीं है ऐसे मुद्धे नहीं है जिसके उपर सही में ये हमारी सरकार को घेवने का काम करें जब ये लोग ऐसे मुद्धों को उठ करते हैं या बनाने का प्रयास करते हैं यह दर्शाता है कि विपस्ष कितना मुद्दा ही नहीं के पास कोई मुद्दा नहीं है हम लोग की सरकार को गेंगे